Hi, when it's math, it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. तो आज का जो क्वेश्चन है वो कॉन्सेप्ट पे है। Average of terms of an AP is in the same AP। मतलब ये क्या है कि अगर मैं किसी एपी के सारे terms का एवरेज निकालूं तो क्या वो उसी एपी में लाई करेगा या नहीं करेगा जो एवरेज होगा। तो इसी कॉन्सेप्ट पे जो बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है एपी का, एक क्वेश्चन है। तो मैं आपसे चाहता हूं कि जब आपके सामने वो क्वेश्चन आए आप वीडियो को करो पॉज, इस क्वेश्चन को करो solve. So this is a question from book Arun Sharma. ये टेलीग्राम पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है। It's an 8 liner question. तो मैं नहीं चाहता हूँ क्वेश्चन से डरो, क्वेश्चन को पढ़ो, बहुत बेसिक से कॉन्सेप्ट से हैं। This one is LOD 1, आप बहुत आराम से इसको सॉल्व कर सकते हो। I hope आपने क्वेश्चन को पढ़ा होगा। अब पहले चलते हैं कॉन्सेप्ट की तरफ, then चलते हैं इस क्वेश्चन की तरफ। So first of all check करते हैं how we find the average in AP terms, means concept. अगर आपके पास term 1, term 2, term 3, term 4 up to term N लिखा हुआ है एंड आपसे पूछा गया है कि term 1 to term N का एवरेज क्या है, तो आप बोलते हो first term plus last term divide by 2। अगर आपसे बोला जाए कि नहीं term 3 और टर्म एन तक का एवरेज बताओ, तो आप बोलते हो term 3 plus term N divide by 2। मतलब आप first term and last term को ऐड करके डिवाइड बाई 2 बोलते हो। ये क्या निकलता है? ये टर्म निकलता है विच डिफाइंस द एवरेज। मैं एवरेज नहीं निकाल रहा हूं, हम लोग निकाल क्या रहे हैं, हम लोग निकाल रहे हैं एवरेज टर्म। ये देखिए, अब मैं बताता हूं कि मैंने बोला क्या। तो एवरेज टर्म निकालने का मतलब होता है term 1 plus N divide by 2, यही हमारा एवरेज टर्म होता है। और आप बोल सकते हो first term plus last term divide by 2 is the average term. Average अलग होती है, एवरेज टर्म अलग होता है। अगर मैं आपको कॉन्सेप्ट से सिखाऊं तो मान लो ये आपका 1 term, 2 term, 3 term, 4 terms, 5th terms और मान लो कि 10 टर्म तक लिखा हुआ है, और लिखा हुआ क्या है आपका 3 6 9 मीन्स 3 के मल्टीपल 12 एंड 15 और यहाँ क्या है 30 है, ये आपको पता है। अगर आपसे पूछा जाए कि टोटल का एवरेज क्या होगा आप बताओ, तो टोटल का एवरेज आप जान सकते हो कि एवरेज का एक और फॉर्मूला होता है first term plus last term divide by 2, this one is 33 divide by 2 is the 16.5, ये मुझको पता है। अब मैं अगर देखूं कि 16.5 कहां पे होगा, देखो यहां टर्म 5 है, टर्म 6 क्या है 18, इन दोनों का एवरेज भी 16.5 होता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं this is term 5.5, इन दोनों के बीच में है। या मैं दो नॉर्मल बोल सकता हूं कि टर्म फर्स्ट और टर्म टेंथ का जो एवरेज होगा अगर हम दोनों को ऐड कर दे तो ये टी 5.5 के बराबर होगा। तो दो तरीका है निकालने का, अगर आपके पास terms पता है आपको तो first term plus last term divide by 2 आपका एवरेज होगा। अगर terms नहीं पता है कि ये मेरा ओनली फर्स्ट टर्म है, ये मेरा टेंथ टर्म है, तो first term plus tenth term divide by 2 is the term 5.5, जो भी होगा वही एवरेज होगा। मैं आपको एक एग्जांपल से और समझाता हूं कि आपको T2 से T30 तक का एवरेज निकालना है, मीन 6 9 12 का एवरेज निकालना है, तो आप बोल सकते हो 6 plus 30 divide by 2 is 36 is 18, यही होगा, यही मेरा क्या होगा एवरेज, ये मेरा एवरेज होगा।
बट हम डायरेक्टली बोल सकते हैं कि सेकंड टर्म से टेन terms का एवरेज चाहिए तो T two plus ten divide by two, T six जो होगा वही मेरा एवरेज होगा और टी एटीन है। तो आप दो बातों में कंफ्यूज मत कीजिएगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये मैंने एवरेज निकाला, ये मैंने क्या निकाला, एवरेज, और ये मैंने एवरेज टर्म निकाला, ये मैंने एवरेज टर्म निकाला। अब मैं आपको एक बात बोलता हूं कि यहां देखो, क्या ये आपके एपी में लाई कर रहा था? तो आप बोलिएगा नहीं, ये मेरे एपी में लाई नहीं कर रहा था। क्या मेरे एपी में लाई कर रहा था? हाँ, हम बोलेंगे हाँ ये लाई कर रहा था। देखो यहाँ 18 है, ये 16.5 यहाँ पे नहीं है। तो किसी भी एपी का एवरेज उसमें लाई करने के लिए आपका जो एवरेज टर्म होता है, विच मीन फर्स्ट term plus last term divide by two, ये आपका इंटीजर आना चाहिए। मतलब फर्स्ट प्लस लास्ट टर्म को ऐड करके टू से डिवाइड होना चाहिए अगर एपी में लाई करता है। अगर मैं क्वेश्चन पूछूं टी फोर से लेके टी टेन तक क्या मेरे एपी में लाई करेगा एवरेज, तो मैं बोल सकता हूं four plus ten is the fourteen divide by two, ये टी सेवन के बराबर होगा, विच वन इज ट्वेंटी वन। आप इससे भी सॉल्व कर सकते हो। तो एवरेज इन एपी तभी एपी में लाई करता है जब first term plus last term divide by two AP में होता है। तो मैं आपको एक छोटी सी बात और बताना चाहता हूं कि अगर आपको इस क्वेश्चन को समझना है तो उसमें क्या terms हैं वो मत देखिए, आपको पता होना चाहिए term first plus term last divide by two, अगर ये वैल्यू इंटीजर है तभी आपका एवरेज एपी में लाई करता है। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर इस क्वेश्चन में आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो वीडियो को रिवाइंड करके देखिएगा या मुझसे आप कहीं भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आइए अब लोग अपने क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बहुत बड़ा है, मुझको पता है। इसमें बोला क्या गया है कि we have a main AP, हमारे पास एक मेन एपी है जिसे थ्री एपीएस में डिवाइड किए गए हैं, P one, P two, P three. P one में टर्म वन लिया गया है, टर्म टू नहीं लिया गया है, टर्म टू यहां लिया गया है, टर्म थ्री यहां लिया गया है, then term four, term five, term six, then term seven, term eight, term nine and so on. तो आपको ये पता है कि आप कर क्या रहे हो, आप थ्री के बंडल्स में डिवाइड कर रहे हो। फर्स्ट terms P1 को, P2, P3 को आप ये बोल सकते हो थ्री से रिमाइंडर वन, थ्री से रिमाइंडर टू, थ्री से रिमाइंडर थ्री। अब बोला गया है कि अगर मैं इन सारे एपीज का इंडिविजुअल एवरेज निकालूं तो वो मेरे मेन एपी में हो, बस ओनली दो एपीज के, दो एपी का एवरेज आपके एपी में लाई करे, बाकी एक का लाई नहीं करे। तो इसमें बहुत सारे केसेस बनते हैं। तो चलिए हम लोग पहला केस लेते हैं कि ऑप्शन से सॉल्व किया जाए ट्वेंटी। अगर ट्वेंटी होंगे तो मुझको पता है ट्वेंटी एटीन तक पूरा डिवाइड होगा। टी एटीन यहाँ पे टी सेवनटीन होगा, टी सिक्सटीन होगा, टी नाइनटीन यहाँ पे होगा, टी ट्वेंटी यहाँ पे होगा। मैं ट्वेंटी के लिए काम कर रहा हूं। अगर मैं एवरेज निकालूं तो देखो ये टी वन और टी नाइनटीन का एवरेज होगा one plus nineteen divide by two, that is T ten. हाँ, टी टेन मेरा एक terms था P का, इसमें दिखेगा।
यहां देखो टर्म 2 से टर्म 20 तक का एवरेज जो होगा वो t plus twenty divide by two का मतलब टी इलेवन, टी इलेवन एक मेरा P का terms है, टर्म 11 है, यहां होगा। अगर हम इसमें देखें तो यहां जो एवरेज होगा 3 प्लस 18 डिवाइड बाई 2, ये टर्म 21 का मतलब 10.5 होगा। नहीं, 10.5 कभी भी एक टर्म नहीं हो सकता है, बट ये वन ऑफ द आंसर होगा क्योंकि दो एपीज के terms, दो एपी के terms हमारे एपी में हैं। terms एपी में होने का क्या मतलब है कि जो हमने एवरेज टर्म निकाला है वो इंटीजर है, ये इंटीजर नहीं है। तो आई होप 20 आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अब 26 को सॉल्व करते हैं, उसके लिए मैं इस चीज को क्लियर करता हूं थोड़ा सा। तो देखिएगा प्लीज, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, बस कॉन्सेप्ट पे ये क्वेश्चन सॉल्व होता है। अगर 26 terms हैं तो मुझको पता है टी ट्वेंटी फोर यहां पे होगा, टी ट्वेंटी थ्री यहां पे होगा और टी ट्वेंटी टू यहां पे होगा, 24, 25 एंड 26। अब देखते हैं इसको, अगर आप इसका एपी निकालोगे, इसका एवरेज निकालोगे तो ये 1 प्लस ट्वेंटी फाइव, तो ये होगा T one plus twenty five twenty six, T thirteen. T thirteen मेरा एक टर्म होता है, 13 terms जिसको बोलते हैं। 2 प्लस ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी एट, टी फोर्टीन, ये 14 terms है। बट अगर आप इसमें काम करोगे तो ये आपका दिखता है क्या, 27, दैट मीन्स 13.5। ये कोई टर्म नहीं होता है, टर्म 13.5 नहीं होता है, कुछ कॉन्सेप्चुअल होता है, प्रैक्टिकली नहीं होता है। हाँ, तो एवरेज ओनली 2 प्रोग्रेशंस का मेरे टर्मिनोलॉजी में करता है तो ये 26 भी होगा। आइए 36 को चेक करते हैं। तो let's check with the 36। 36 के लिए आपके पास क्या होगा आपको पता है, वी हैव टी थर्टी सिक्स के लिए यहाँ पे 36 होगा, यहाँ 35 होगा और यहाँ आपका 34 होगा। अगर आप एवरेज निकालोगे, अगर आप एवरेज निकालोगे तो ये T one plus T thirty five इधर T thirty five, T seventeen point five होगा, one plus thirty four by two आपको पता है। यहाँ क्या होगा, T two plus thirty five by two is equal to thirty seven, T eighteen point five होगा, यहाँ 39 हो जाएगा विच मीन्स 19.5 होगा। अगर टोटल प्रोग्रेशन में 36 terms थे तो ये जो इंडिविजुअल प्रोग्रेशन आपने बनाई है इसके एवरेज इंटीजर नहीं आ रहे हैं, इंटीजर नहीं आ रहे हैं मीन्स वो एपी में लाई नहीं करेंगे प्रैक्टिकली। थ्योरेटिकली क्या होगा, मैं वो कॉन्सेप्ट में नहीं आना चाहता हूं, वो प्रैक्टिकली लाई नहीं करेंगे। तो इसमें दो AP P1 and P2 लाई कर रहे थे, P3 लाई नहीं कर रहा था, इसमें भी सेम। तो answer of this question is option number A and B. हाँ, अगर आपके पास 20 terms हो या 26 terms हो और मैं इस प्रोग्रेशन को पूरा लिखना स्टार्ट कर दूं तो दो APs, only two progression have the property that average is itself a terms of original AP, ये मुझको पता है। तो ये पूरा कॉन्सेप्चुअल है, आपको मैंने बताने में बहुत लंबा TIME लिया है, बट अगर मुझको पता है कि मुझे इन AP के कॉन्सेप्ट में होता क्या है कि T first term plus T last term divide by two, अगर ये इंटीजर हुआ तो एपी में लाई करेंगे। उतना करना नहीं था मैंने क्योंकि कॉन्सेप्ट बहुत आपको डिटेल में बताया है। आप जस्ट इसको ब्रेक कर लेते क्योंकि 20 है, देन वी हैव व्हाट, तो यहाँ पे 18, यहाँ 17, यहाँ 16, यहाँ 19, यहाँ 20, ये करेगा, ये करेगा, ये नहीं करेगा, एंड सो ऑन। आप चेक कर लेते हैं, आंसर आ जाता है। तो this one is the detailed answer with the concept of our question. ये क्वेश्चन है। अगर वो कोई भी डाउट हो तो आप मुझको क्वेश्चन भेज सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप पे, वहां पे मैं आपके सारे क्वेश्चंस डाउट्स को सॉल्व करूंगा एंड अपना बेस्ट देने की कोशिश करूंगा। तो माई सेल्फ हम ये मिलते हैं अगले डाउट से अगले कॉन्सेप्ट में बहुत जल्द। God bless you, happy learning and bye bye.